हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है। RRB NTPC 2019 का CBT 1 का मैथ्स का सॉल्यूशन कर रहे हैं, जिसमें 28 दिसंबर 2020 का दोनों शिफ्ट का सॉल्यूशन कंप्लीट हो चुका है और 29 दिसंबर का पहला शिफ्ट का सॉल्यूशन भी कंप्लीट हो चुका है। अगर आप इसका वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर के वीडियो देख सकते हैं। आज के क्लास में 29 दिसंबर 2020 का दूसरा शिफ्ट का सॉल्यूशन करेंगे। तो शुरू करते हैं। उससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं। कह रहा है दस सेंटीमीटर की त्रिज्या वाले वृत्त में एक्स, वाई और पी क्यू क्रमशः बारह सेंटीमीटर और सोलह सेंटीमीटर वाली दो समांतर जीवाएं हैं और दोनों जीवाएं केंद्र के विपरीत दिशा में स्थित है। जीवाओं के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। ठीक है, देखिए एक वृत्त बनाइए इसे, इसमें एक केंद्र है और जो पहली जीवा है ये इस तरफ है, मान लीजिए यहाँ पर बारह सेंटीमीटर वाला, और दूसरी जीवा केंद्र के दूसरी तरफ है। ठीक है, यहाँ पर कह रहा है विपरीत दिशा में है, तो एक जीवा यहाँ पर है, इसकी लंबाई है सोलह सेंटीमीटर। ठीक है, तो अब क्या करेंगे हम लोग, केंद्र से इसको मिलाइए। ठीक है, तो ये समकोण होगा, इधर भी इस तरफ भी मिला देंगे तो ये भी समकोण होगा। तो पूरा जीवा ये नीचे वाला सोलह सेंटीमीटर है, तो यहाँ से ठीक है यहाँ तक का डिस्टेंस कितना बचा, आठ। ठीक है, और ऊपर वाला पूरा बारह है तो आधा ये बचा कितना, छः सेंटीमीटर। अब देखिए त्रिज्या यहाँ पर दिया हुआ कितना, दस सेंटीमीटर, तो इसको मिला दीजिए, ये दस सेंटीमीटर हो गया, और इसी तरह से इसको भी मिला देंगे, ये हो गया दस सेंटीमीटर। अब यहाँ पर समकोण त्रिभुज है, दस आठ है, दस है, तो ये कितना होना चाहिए, छः होना चाहिए। ट्रिपलेट होता है, कितना होता है, तीन चार पाँच। इसको दो से गुना करेंगे तो क्या बनेगा, छः आठ दस। यही ट्रिपलेट का यहाँ पर प्रयोग हुआ है। इसमें भी अगर ये दस है, ये छः है, तो ये कितना होगा, आठ होगा। तो पूछ रहा दोनों जीवाओं के बीच की दूरी, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, आठ और छः, चौदह सेंटीमीटर इस सवाल का सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं। यदि थ्री कॉस थीटा बराबर रूट थ्री है तो cosec theta into tan theta का मान क्या होगा। ठीक है, तो यहाँ से रूट थ्री से इसको कटा दीजिए रूट थ्री बार में, तो कॉस थीटा का वैल्यू यहाँ से क्या आ गया, ये रूट थ्री इस तरफ आएगा तो एक बट्टा रूट थ्री हो जाएगा। और निकालना है cosec theta into tan theta, तो कॉसेक थीटा को हम लोग लिख सकते हैं वन बट्टा साइन थीटा गुना है, उसके बाद टेन थीटा है, तो टेन थीटा को लिखेंगे साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा। तो यहाँ से साइन थीटा कट जाएगा, बचेगा क्या, वन बट्टा कॉस थीटा। देखिए कॉस थीटा का वैल्यू यहाँ पर निकला हुआ है और वन बट्टा कॉस का पूछ रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, इसको उल्टा के लिखेंगे, यानी कि इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, एक बट्टा रूट तीन का रेसिप्रोकल रूट तीन, तो रूट तीन इस सवाल का आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। एक आयत का क्षेत्रफल 300 सेंटीमीटर स्क्वायर है, इसके विकर्ण की लंबाई 5 सेंटीमीटर है, आयत का परिमाप ज्ञात कीजिए। ठीक है, देखिए एक आयत बना लेते हैं।
ठीक है, और ये विकर्ण है इसका, जिसकी लंबाई कितना है पाँच सेंटीमीटर। लंबाई चौड़ाई नहीं दिया हुआ, मान लेते हैं कि चौड़ाई बी है और लंबाई एल है। परिमाप पूछ रहा है, यानी कि टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई का मान निकालना है। अब यहाँ पर देखिए क्षेत्रफल दिया हुआ तीन सौ सेंटीमीटर स्क्वायर, तो यहाँ लंबाई चौड़ाई को एल बी माने है तो क्षेत्रफल यहाँ से कितना हो जाएगा, यानी कि एल बी हो जाएगा तीन सौ। ठीक है, अब यहाँ देखिए विकर्ण का लंबाई पाँच सेंटीमीटर दिया हुआ, तो हम लोग यहाँ पर विकर्ण निकालने के लिए क्या करेंगे, L square plus B square बराबर पाँच का स्क्वायर, पाइथागोरस से कितना हो जाएगा पच्चीस। तो एल प्लस बी निकल जाएगा तो आंसर आ जाएगा। तो एल प्लस बी निकालने के लिए क्या करेंगे, एल प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला यहाँ पर लगाएंगे। वो क्या होगा, L square plus B square, ये लिख देते हैं यहाँ पर L square plus B square plus two L B. तो एल स्क्वायर बी स्क्वायर का मान यहाँ पर देखिए पच्चीस दिया हुआ है, plus two L B, L B का मान तीन सौ है तो तीन सौ का दो गुना यहाँ पर छः सौ देंगे, तो ये कुल मिला के कितना आ गया छः सौ पच्चीस। अब यहाँ पर एल प्लस बी का होल स्क्वायर था तो स्क्वायर हटाएंगे तो एल प्लस बी का मान कितना आ जाएगा छः सौ पच्चीस का वर्गमूल पच्चीस। ठीक है, अब ये एल प्लस बी यहाँ पर रख दीजिए, यानी कि दो गुना पच्चीस बराबर पचास इस सवाल का आंसर होगा, ऑप्शन नंबर एक। आगे बढ़ते हैं, वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जिसे 144, 108 और 72 से विभाजित करने पर प्रत्येक बार शेषफल तीन बचता है। ठीक है, तो तीन शेषफल बन बचना है तो हम लोग क्या करेंगे, इसको ऑप्शन से आराम से निकाल सकते हैं। देखिए 435 से तीन माइनस करिए कितना आ गया 432। अब यहाँ पर बहत्तर है, बहत्तर में क्या है नौ, नौ अट्ठे बहत्तर होता है, तो नौ से क्या यह संख्या कट रही है, चार तीन सात दो नौ, नौ से ये कट रहा है, तो ये इसका आंसर होगा। आगे भी चेक कर लेते हैं, शेषफल तीन है, तीन माइनस कर दीजिए, बहत्तर में तीन माइनस करेंगे तो उनहत्तर बचेगा। क्या ये नौ से कट रहा है, नहीं कट रहा है। ठीक है, उसी तरह से यहाँ भी ये बच जाएगा, तीन माइनस करेंगे तो चार सौ उनतीस, नौ दो ग्यारह चार पंद्रह, ये भी नहीं कट रहा है। इधर कितना बच जाएगा, माइनस तीन करेंगे तो चार सौ छब्बीस, छः दो आठ चार बारह, ये भी नौ से नहीं कट रहा है। तो कुल मिला के कहने का मतलब है ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर है। नहीं तो आप इन तीनों का एलसीएम निकाल लीजिए और उसमें तीन जोड़ दीजिए, वही इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, इसका मान निकालना, देखिए बहत्तर है अठारह, तो बहत्तर को तोड़ते हैं अठारह गुना चार। देखिए अठारह और अठारह का पेयर बन गया रूट के अंदर, तो एक अठारह बाहर कर लेते हैं और बच गया चार, तो चार का वर्गमूल कितना हो जाएगा दो, इसका वैल्यू आ गया अठारह गुना दो यानी कि छत्तीस। ठीक है, और इसका वैल्यू कितना आएगा देखिए जीरो दशमलव दो और इसका आएगा जीरो दशमलव आठ, तो सब में जोड़ना है तो जीरो दशमलव दो और जीरो दशमलव आठ कुल मिला के एक होगा, तो छत्तीस प्लस एक सैंतीस इस सवाल का आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं, एक तरल मिश्रण में एक बट्टा पाँच भाग अम्ल है, तीन बट्टा पाँच भाग अल्कोहल है और शेष भाग पानी है। यदि मिश्रण की कुल मात्रा बीस लीटर है तो मिश्रण में कितना पानी है? देखिए पाँच पाँच बराबर है हर, तो एक बट्टा पाँच तीन बट्टा पाँच कुल मिला के कितना होगा? चार बट्टा पाँच। अगर ये चार बट्टा पाँच को एक में माइनस करेंगे तो बचेगा कितना भाग? एक बट्टा पाँच भाग। यही है पानी, ठीक है। तो हम लोग बीस लीटर का एक बट्टा पाँच निकालेंगे तो ये कितना आएगा? चार लीटर। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। तीन पाइप ए, बी और सी क्रमशः पंद्रह घंटे, बारह घंटे और अठारह घंटे में एक टैंक भर सकते हैं। यदि दोनों पाइप ए और सी को खाली टैंक में एक साथ खोला जाता है तो टैंक को भरने में लगने वाला समय कितना होगा? देखिए पहले तीनों का कार्यक्षमता निकालते हैं। ए है, बी है, सी है। ए करता है पंद्रह घंटे में, बी करता है बारह घंटे में और सी करता है अठारह घंटे में। तो टैंक का जो क्षमता होगा इन तीनों का एलसीएम कितना हो जाएगा? एक सौ अस्सी। तो पंद्रह से डिवाइड करेंगे तो बारह आएगा, बारह से डिवाइड करेंगे तो पंद्रह आएगा और अठारह से डिवाइड करेंगे तो दस आएगा। अब देखिए ये टैंक को कौन भरेगा? ए और सी मिल के भरेगा, तो कितना समय लगेगा यही पूछ रहा है। तो ए और सी का कार्य क्षमता कितना है? ए का बारह है, सी का दस है, तो कुल मिला के कितना हो गया? बारह दस बाईस। तो बाईस से एक सौ अस्सी को डिवाइड करेंगे तो दो से कटाएंगे तो ये आएगा नब्बे बट्टे ग्यारह, तो ये आ जाएगा ग्यारह अठा अठासी दो बट्टा ग्यारह, यानी आठ पूर्णांक दो बट्टे ग्यारह इस सवाल का आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। ये ग्राफ दिया हुआ क्या कह रहा है, किस वर्ष के दौरान पिछले वर्ष की तुलना में उत्पादन टन भार में सर्वाधिक विशुद्ध वृद्धि थी, यानी किसमें सबसे अधिक वृद्धि हुआ। देखिए हम लोग यहाँ से शुरू करते हैं, पहला से दूसरा कितना हुआ है, सौ से दो सौ, ठीक है, सौ से दो सौ, तो यहाँ पर दो गुना हो रहा है तो सौ परसेंट वृद्धि हुआ, ठीक है। अब आगे देखते हैं, यहाँ देखिए दो सौ से ये चार सौ तो यहाँ पर है, ठीक है, लेकिन ये चार सौ से थोड़ा है तो थोड़ा है तो इसको चार सौ पच्चीस हम लोग मान सकते हैं, यानी कि ये हुआ दो सौ से चार सौ पच्चीस। तो देखिए ये दो गुना से भी थोड़ा सा ज़्यादा, यानी कि सौ परसेंट और पच्चीस अट्ठा, यानी कि एक सौ आठ परसेंट यहाँ पर वृद्धि है। उसके बाद इधर देखिए चार सौ से पाँच सौ, यहाँ पर कम वृद्धि है, और फिर पाँच सौ से छः सौ, यहाँ भी कम है। तो कुल मिला के यही दोनों सबसे अधिक था, जिसमें कि ये दूसरा वाला सबसे अधिक निकल के आया है। तो ये कौन सा साल का है, ये उन्नीस सौ बेरासी से तिरासी, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। यदि एक्स वाई का अनुपात दिया है तो इसका मान पूछना, तो जो भी एक्स का वैल्यू है यहाँ पर वो रख देंगे और निकाल लेंगे। तो एक्स का चार वाई का पाँच रखते हैं, तो ये हो जाएगा कितना, पाँचों के बीस और पैंतीस पचपन, और नीचे बीस माइनस पैंतीस, तो बीस माइनस पैंतीस कितना हो जाएगा, माइनस का पंद्रह, प्लस है बीच में, ठीक है। और छः एक्स प्लस चार वाई, तो एक्स का चार छः चौके चौबीस प्लस बीस चौवालीस हो जाएगा ऊपर, और नीचे सात चौके अट्ठाईस माइनस चालीस माइनस का बारह, चार से कटाएंगे तीन बार में, चार से ग्यारह बार में, पाँच से तीन बार में, पाँच से ग्यारह बार में, ठीक है। तो दोनों में देखिए तीन तीन बराबर है, ऊपर डायरेक्ट जोड़ देंगे, ग्यारह ग्यारह बाईस हो जाएगा और नीचे तीन आएगा। दोनों में माइनस लगा हुआ है तो माइनस का साइन आएगा योगफल में, ठीक है। तो बाईस बट्टा तीन इस सवाल का आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। यदि x plus एक बट्टा x बराबर बारह है और x square minus x square पचास है तो इसका मान क्या होगा, ठीक है। देखिए इसको तोड़ते हैं, इसको क्या लिख सकते हैं, एक्स स्क्वायर प्लस एक बट्टा x square into x square minus एक बट्टा एक्स स्क्वायर, ठीक है। यानी a square minus b square के जैसे इसको तोड़ दिए, a plus b into a minus b. अब यहाँ देखिए एक्स स्क्वायर माइनस एक बट्टा एक्स स्क्वायर का मान पचास दिया हुआ है, इसका वैल्यू जो है पहले से दिया हुआ है, निकालना है किसका, इसका। तो हम लोग देखिए यहाँ से निकालते हैं, x plus एक बट्टा एक्स बारह है तो एक्स स्क्वायर प्लस एक बट्टा एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, बारह का स्क्वायर माइनस का दो, ठीक है। ये फॉर्मूला पहले हम बता चुके हैं। तो एक सौ चौवालीस माइनस दो एक सौ बयालीस, यही मान यहाँ पर रखेंगे, ठीक है, एक सौ बयालीस गुना कर दीजिए, जीरो पाँच दूना दस एक चौदह पंजे सत्तर एक इकहत्तर, यानी सात हज़ार एक सौ इस सवाल का आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, इसका मान पूछ रहा है, ठीक है। देखिए नीचे सत्ताईस में है तो ऊपर भी सत्ताईस में लिखते हैं, साइन सत्ताईस है, कॉस तिरसठ को हम लोग क्या लिख सकते हैं, साइन सत्ताईस, ठीक है। पूरक में इसको बदल देंगे तो साइन सत्ताईस ये हो जाएगा और ये साइन सत्ताईस पहले से, तो कुल मिला के कितना हो गया, साइन स्क्वायर सत्ताईस डिग्री, और नीचे आ गया कॉस स्क्वायर सत्ताईस डिग्री, बीच में माइनस है, ठीक है। यहाँ देखिए सेक है कॉसेक है, तो कॉसेक को हम लोग बदल देते हैं सत्ताईस में, तो क्या हो जाएगा, सेक सत्ताईस हो जाएगा। तो दोनों को गुना करेंगे तो आ जाएगा क्या, सेक स्क्वायर सत्ताईस डिग्री, और नीचे है टेन स्क्वायर पैंतालीस, तो पैंतालीस टेन में पैंतालीस का मान कितना होता है, एक, एक का स्क्वायर एक ही हो जाएगा नीचे। अब यहाँ पर देखिए साइन स्क्वायर सत्ताईस और बट्टा कॉस स्क्वायर सत्ताईस बराबर हो जाएगा टेन स्क्वायर सत्ताईस और माइनस का सेक स्क्वायर सत्ताईस डिग्री। तो देखिए sec square minus tan square बराबर एक होता है, तो यहाँ पर उल्टा दिया, यानी कि टेन को आगे सेक को पैसे लिखा है, तो यहाँ पर माइनस का एक आ जाएगा। ऑप्शन नंबर एक इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। साठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलने वाली एक ट्रेन एक पोल को डेढ़ मिनट में पार करती है, ट्रेन की लंबाई ज्ञात कीजिए, ठीक है। देखिए इस चाल से डेढ़ मिनट में ट्रेन जितनी चलेगी वही ट्रेन की लंबाई होगी। तो कितने चलेगी कि साठ किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि साठ मिनट में ट्रेन साठ किलोमीटर यात्रा कर रही है। सिंपल इसको समझिए, साठ मिनट में साठ किलोमीटर, तो डेढ़ मिनट में कितना, डेढ़ किलोमीटर, यानी कि वन पॉइंट फाइव किलोमीटर। और मीटर में लंबाई पूछ रहा तो इसको एक हज़ार से गुना करके मीटर में हम लोग बदल लेंगे, तो कितना आ जाएगा, पंद्रह सौ मीटर इस सवाल का आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ता हूँ।
इसका मान निकालना तो देखिए सिंपल सा, दो अंक के पहले दशमलव, यहाँ भी दो अंक के पहले, चौबीस से छः बार में ये कट जाएगा, छः गुना एक छः इस सवाल का आंसर होगा। आगे एक संख्या जब बाईस साढ़े बाईस परसेंट घटती है तो दो सौ सत्रह हो जाती है, संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए इसको फ्रैक्शन में बदलिए तो कितना हो जाएगा, बाईस दूना चौवालीस से पैंतालीस बट्टा दो सौ हो जाएगा। ये घटाइए पाँच नौ पैंतालीस और चालीस नीचे, यानी ये आ गया फ्रैक्शन में नौ बट्टा चालीस। कहने का मतलब है कि चालीस ओरिजिनल नंबर है और इसमें नौ का कमी किया गया है। जब चालीस में नौ का कमी करेंगे तो बचेगा कितना संख्या, इकतीस। इसी इकतीस का वैल्यू हो जाएगा ये दो सौ सत्रह। तो कितना गुना है, सात गुना। तो संख्या पूछ रहा है तो चालीस का वैल्यू कितना होगा, इसका भी सात गुना करेंगे तो चालीस गुना सात दो सौ अस्सी इस सवाल का आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, इसका मान निकालना है, ठीक है। देखिए ये कोष्टक में क्या है, तीन तीन काट देते हैं, बचा दो बट्टा पाँच, इधर माइनस का एक बट्टा पाँच, तो कुल मिला के ये आ गया एक बट्टा पाँच, और पहले ग्यारह बट्टे पाँच है, बीच में माइनस है, ठीक है। यहाँ तक सॉल्व हो गया। अब आगे देखिए ये क्या है, छः बट्टा पाँच भाग है, गुना में देंगे और इसको उल्टाएंगे, यानी पाँच ऊपर चार नीचे, तो पाँच पाँच कटेगा, दो दूना चार, दो तीन छः, तीन बट्टा दो आया। देखिए नीचे पाँच पाँच बराबर है, ग्यारह में से एक घटा दीजिए, दस बट्टा पाँच हो जाएगा। ये घटाएंगे तो आ गया दो, यानी ये वैल्यू दो आया है, और इधर जो कटाए हम लोग कितना आया है, तीन बट्टा दो, बीच में है प्लस, यानी कि प्लस कर देना है तीन बट्टा दो, तो दो दूना चार तीन सात बट्टा दो इस सवाल का आंसर आएगा, ऑप्शन नंबर एक। आगे बढ़ते हैं, यदि ब्याज वार्षिक रूप से चक्रवृद्धि होता है तो पच्चीस हज़ार की धनराशि दो वर्ष बाद छत्तीस हज़ार हो जाती है, तो ब्याज की दर ज्ञात कीजिए। देखिए पच्चीस हज़ार से छत्तीस हज़ार हो गया है, तो इसका रेशियो लीजिए तीन जीरो तीन जीरो काट देते हैं, यानी दो साल में ये पच्चीस अनुपात छत्तीस हो रहा है, ठीक है। टाइम है दो साल का, तो एक साल का निकालने के लिए कितना करेंगे हम लोग, इसका वर्गमूल ले लेंगे, तो वो आ जाएगा कितना, पाँच अनुपात छः। तो यहीं पर एक साल का रेट निकल जाएगा। देखिए पाँच से छः हुआ, एक का ब्याज मिला है पाँच पर, तो एक बट्टा पाँच यानी कि बीस परसेंट इस सवाल का आंसर होगा, ऑप्शन नंबर दो। अगला सवाल देखते हैं। एक बेलनाकार टैंक की क्षमता 6160 मीटर क्यूब है, टैंक के आधार का व्यास 28 मीटर है, तो टैंक की गहराई ज्ञात कीजिए। तो बेलनाकार टैंक है तो फॉर्मूला क्या होता है आयतन का, पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। तो पाई का मान बाईस बट्टे सात, आर यहाँ से कितना आएगा, व्यास है अट्ठाईस तो आर आ जाएगा चौदह, तो यहाँ पर चौदह गुना चौदह इंटू एच जो कि गहराई है वही निकालना है, तो एच को एच लिख देते हैं बराबर, ये करेंगे इकसठ साठ के बराबर। बाईस से कटाइए इसको, बाईस दूना चौवालीस बचा सत्रह, बाईस अट्ठे एक सौ छिहत्तर, ठीक है, दो सौ अस्सी हो गया। सात से दो बार में दो गुना चौदह अट्ठाईस हो रहा है, ठीक है, इन दोनों से कटा दीजिए इसको दस बार में, तो एच बराबर आ गया दस मीटर, ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर है। आगे बढ़ते हैं।
पाँच हज़ार की धनराशि को दस परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज के दर पर निवेश किया जाता है तो कितने वर्षों में ब्याज की राशि पंद्रह सौ रुपया हो जाएगी? ठीक है, देखिए प्रत्येक वर्ष मिल रहा है दस परसेंट तो मूलधन है पाँच हज़ार, तो एक वर्ष में कितना मिलेगा? पाँच हज़ार का दस परसेंट यानी कि पाँच सौ रुपया ये मिल रहा है एक साल में, तो पंद्रह सौ रुपया कितने साल में मिलेगा? पाँच का तीन गुना यानी कि तीन साल। ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, इसका मान निकालना है तो वैल्यू यहाँ पर रख देंगे। चार साइन स्क्वायर तीस डिग्री है तो चार गुना साइन तीस का मान होता है एक बट्टा दो, स्क्वायर लगा है तो एक बट्टा चार हो जाएगा ये, ठीक है, प्लस थ्री कॉट स्क्वायर साठ, तो थ्री इंटू कॉट साठ का मान कितना होता है एक बटा रूट तीन, तो स्क्वायर है तो एक बटा रूट तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा एक बटा तीन। आगे माइनस है टू टेन स्क्वायर पैंतालीस, तो दो देंगे गुना टेन पैंतालीस का मान एक होता है तो एक का स्क्वायर एक ही हो जाएगा, तीन तीन कट जाएगा यहाँ पर, चार चार भी कट जाएगा, कुल मिला के एक एक दो, इधर भी दो माइनस में आएगा तो दो माइनस दो कितना हो जाएगा जीरो। ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, तीन संख्याओं का गुणनफल दस हज़ार दो सौ नब्बे है और संख्या यहाँ पर है, तीनों संख्याओं में सबसे छोटी सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। तो संख्या का अनुपात यहाँ पर क्या है तीन पाँच दो, तो इसको हम लोग x में लिखते हैं थ्री एक्स, पाँच एक्स और दो एक्स। तीनों का गुणनफल कितना हो जाएगा तीन पचे पंद्रह दूना तीस और एक्स क्यूब बराबर करेंगे ये गुणनफल जो दिया हुआ सवाल में दस हज़ार दो सौ नब्बे के। अब यहाँ पर कटाते हैं जीरो जीरो, तीन से इसको कटाएंगे, तीन तिया नौ बचा एक, तीन चौके बारह, तीन तिया नौ, तीन सौ तैंतालीस हो रहा है। इधर एक्स पर क्यूब है तो क्यूब हटाएंगे तो उधर घनमूल लेना पड़ेगा, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा तीन सौ तैंतालीस का घनमूल होता है सात, ठीक है, तो एक्स का मान आया सात। सबसे बड़ी संख्या पूछ रहा है तो कौन सा है पाँच एक्स, तो यहाँ से पाँच एक्स का वैल्यू कितना होगा पाँच गुना सात यानी कि पैंतीस। ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर है। आगे बढ़ते हैं, एक दुकानदार को एक वस्तु 360 में बेचने पर 10 परसेंट की हानि होती है, तो उसे 30 परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए उस वस्तु का विक्रय मूल्य क्या रखना चाहिए। देखिए 10 परसेंट का हानि हो रहा है तो वस्तु कितना में बिक रहा है नब्बे परसेंट में, तो इसी नब्बे परसेंट का वैल्यू है ये 360, तो ये कितना गुना है चार गुना। अब देखिए उसको 30 परसेंट लाभ चाहिए तो सामान कितना में बिकेगा 100 कॉस्ट प्राइस और 30 परसेंट लाभ, तो कुल मिला के 130 परसेंट में। तो देखिए ऊपर वाला का चार गुना है तो इधर भी चार गुना करेंगे तो तेरह चौके बावन यानी कि पाँच सौ बीस रुपया इस सवाल का आंसर होगा, ऑप्शन नंबर तीन। आगे बढ़ते हैं, एक मिश्रण में अम्ल और अल्कोहल तीन अनुपात दो अनुपात में है, ठीक है, एसिड है, अम्ल और अल्कोहल है, अल्कोहल को एल लिखते हैं, इसका अनुपात क्या है तीन अनुपात दो। इस मिश्रण में दस लीटर अल्कोहल मिलाने पर अम्ल और अल्कोहल से अनुपात क्या हो जाता है तीन अनुपात पाँच, यानी दस लीटर मिश्रण मिल, मिल, दस लीटर अल्कोहल मिलाते हैं तो अनुपात क्या हो जाता है तीन अनुपात पाँच।
मूल मिश्रण में अम्ल की मात्रा कितनी थी, ठीक है, अम्ल की मात्रा पूछ रहा है। देखिए यहाँ पर मिलाए क्या है, अल्कोहल, एसिड को कुछ नहीं किए हैं और एसिड यहाँ पर बराबर भी है पहले से। तो अल्कोहल देखिए कितना बढ़ा, दो से पाँच हुआ है, तो कितना यूनिट बढ़ा है, तीन यूनिट, जबकि मिलाया कितना है, दस लीटर। इसी तीन यूनिट का वैल्यू होगा दस लीटर। तो यहाँ से एक यूनिट का कितना आ जाएगा, दस बटा तीन लीटर। पूछ क्या रहा, मूल मिश्रण में अम्ल की मात्रा। देखिए मूल मिश्रण का अनुपात क्या था, तीन दो, इसमें एसिड कितना है, तीन यूनिट, तो तीन यूनिट का वैल्यू यहाँ से हम लोग निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन गुना दस बटा तीन, तीन तीन कट जाएगा तो आंसर आएगा दस लीटर। ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते, दिए गए रेखाचित्र में पी ओ और ओ क्यू त्रिभुज ए पी क्यू के परिवृत्त की त्रिज्याएं हैं। यदि कोण पी ए क्यू अड़तीस डिग्री है तो कोण पी क्यू ओ क्या होगा। ठीक है, देखिए ये परिवृत्त है तो यहाँ पर परिधि पर कितना का कोण है, अड़तीस डिग्री का, तो यहाँ केंद्र में कितना का कोण बनेगा, इसका दो गुना यानी कि छिहत्तर डिग्री का। अब त्रिभुज पी ओ क्यू देखिए, ठीक है, इसमें ये कोण छिहत्तर है तो बाकी शेष दो कोणों का योग कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी में छिहत्तर हम लोग माइनस करेंगे तो आ जाएगा एक सौ चार डिग्री। अब यहाँ पर देखिए ओ पी और ओ क्यू दोनों वृत्त की त्रिज्याएं हैं तो दोनों बराबर है। जब दोनों बराबर है तो इसका कोण भी बराबर ही होगा, यानी थीटा है तो ये भी थीटा होगा, तो बराबर है तो दोनों को निकालने के लिए क्या करेंगे, दोनों का योग है एक सौ चार को दो से डिवाइड कर देंगे, ये आ जाएगा बावन डिग्री, यानी प्रत्येक कोण कितना होगा, बावन डिग्री। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, दो सौ पचास से एक हज़ार तक कितनी संख्याएं पाँच, छः और सात से पूर्णतः विभाज्य है। देखिए पाँच, छः, सात तीनों से विभाज्य है तो इसका मतलब वो संख्या कौन सी होगी, तीनों का गुणनफल कितना हो रहा है, पाँच छः के तीस सत्ते दो सौ दस। ठीक है, अब दो सौ पचास के बाद दो सौ दस का मल्टीपल पहला कौन सा है, दो सौ दस का दो गुना यानी कि चार सौ बीस। उसके बाद अगला कौन सा होगा, इसमें दो सौ दस फिर जोड़ दीजिए तो हो जाएगा कितना, छः सौ तीस। फिर अगला कौन सा होगा, फिर इसमें दो सौ दस जोड़ दीजिए तो हो जाएगा आठ सौ चालीस। इसके बाद जब जोड़ेंगे इसमें दो सौ दस तो हज़ार पार कर जाएगी। तो इस क्या कह रहा है कि दो दो सौ पचास से एक हज़ार तक, तो यही तीनों संख्याएं हैं जो कि दो सौ दस से कट रही है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, दो संख्याओं का एलसीएम एक सौ छप्पन है और उनका एचसीएफ छब्बीस है। यदि दो संख्याओं के बीच का अंतर भी छब्बीस है तो संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। ठीक है, देखिए एचसीएफ कितना है, छब्बीस है, तो छब्बीस जब एचसीएफ है तो संख्याएं कौन सी होगी, मान लेते हैं कि छब्बीस एक्स और छब्बीस वाई, पहली नंबर ये, दूसरी नंबर ये। अब दोनों का एलसीएम कितना है, एक सौ छप्पन। इन दोनों का एलसीएम कितना हो जाएगा, यहाँ पर निकालिए, छब्बीस एक्स और छब्बीस वाई का एलसीएम हो जाएगा छब्बीस एक्स वाई, इसको करेंगे एक सौ छप्पन के बराबर, तो यहाँ से छब्बीस से कट जाएगा ये छः बार में। ठीक है, तो एक्स वाई का वैल्यू यहाँ से आ गया कितना, छः।
अब आगे देखिए, कह रहा है कि दोनों संख्याओं के बीच का अंतर छब्बीस है, यानी कि इन दोनों का अंतर छब्बीस एक्स माइनस छब्बीस वाई बराबर छब्बीस। तो यहाँ से छब्बीस छब्बीस कट ही जाएगा, तो एक्स माइनस वाई बराबर क्या आ जाएगा, एक। अब देखिए एक्स वाई छः है और एक्स माइनस वाई एक है, तो इसमें हम लोग गैस कर सकते हैं तीन गुना दो, यानी कि तीन गुना दो छः हो रहा है और यहाँ पर तीन माइनस दो एक हो रहा है, तो एक्स वाई का वैल्यू क्या होगा, तीन और दो। अब संख्या का योग पूछ रहा है तो इन दोनों का योग हम लोग यहाँ पर निकालेंगे, तो दोनों का योग कितना हो जाएगा, छब्बीस कॉमन लेंगे तो अंदर बच जाएगा एक्स प्लस वाई, यानी कि छब्बीस और एक्स प्लस वाई कितना हो जाएगा, तीन दो पाँच, छब्बीस पंचा एक सौ तीस इस सवाल का सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, यदि ए बी आठ है, A square plus B square बारह है, तो A cube plus B cube का मान क्या होगा। तो यहाँ पर फॉर्मूला से करना होगा। देखिए A cube plus B cube बराबर होता है A plus B into A square plus B square minus A B. तो यहाँ पर ए प्लस बी तो है, A square plus B square भी है, चाहिए क्या ए बी। तो ए बी निकालने का फॉर्मूला हम पहले बता चुके हैं, क्या होता है, ए प्लस बी का whole square minus A square plus B square, ठीक है, बट्टा दो। बस यहाँ से वैल्यू रख दीजिए, ए प्लस बी का कितना है आठ, आठ का स्क्वायर चौंसठ minus A square plus B square बारह है बट्टा दो, यानी इसको माइनस करेंगे तो बावन आएगा, बावन को दो से डिवाइड करेंगे तो छब्बीस, ए बी का मान कितना आ गया छब्बीस। अब यहाँ पर वैल्यू रखिए, ए प्लस बी रखना था पहले आठ है, ठीक है, उसके बाद ए स्क्वायर बी स्क्वायर, तो ये कितना है बारह है, आगे माइनस है छब्बीस आया है ए बी का मान, तो छब्बीस देंगे यहाँ पर, तो आठ गुना बारह माइनस छब्बीस कितना हो जाएगा माइनस का चौदह, तो चौदह अट्ठा एक सौ बारह, यानी एक सौ बारह माइनस में इस सवाल का सही आंसर है, ऑप्शन नंबर एक। आगे बढ़ते हैं, देखिए इसको सॉल्व करना है तो पहले कोष्टक के अंदर कर लेते हैं, ये कितना हो जाएगा पाँच चार नौ और एक दस, दस से इसको डिवाइड करेंगे तो कितना आ गया बीस, ये वैल्यू आ गया बीस, आगे गुना है, ठीक है, यहाँ पर, और ये देखिए भिन्न में है और नीचे इसका हर यहाँ पाँच है यहाँ दस है, तो हर को बराबर करेंगे, दो से ऊपर नीचे इसमें गुना करते हैं, तो नीचे तो दस आ गया, ठीक है, ऊपर कितना आएगा तीन दूना छः, बीच में माइनस था तो छः माइनस दो करेंगे तो चार, और प्लस देंगे, आगे कितना हो जाएगा पाँच माइनस तीन, ये पाँच माइनस दो तीन, दस से कटाएंगे दो बार में, चार दूना आठ और तीन ग्यारह, इस सवाल का सही आंसर ऑप्शन नंबर दो। आगे बढ़ते हैं, दस लीटर घोल में से दो लीटर पानी को वाष्पित किया जाता है, शेष घोल में छः परसेंट नमक पाया जाता है, मूल घोल में नमक की मात्रा कितनी है। देखिए दस लीटर टोटल घोल है जिसमें दो लीटर पानी को वाष्पित किया है, तो शेष घोल कितना बचा आठ लीटर। अब आठ लीटर में छः परसेंट नमक पाया गया, ठीक है, तो आठ का छः परसेंट हम लोग निकालते हैं, तो ये कितना आ जाएगा आठ छः के अड़तालीस को सौ से डिवाइड करेंगे तो जीरो दशमलव चार आठ इतना लीटर जो है नमक है इसमें। अब ये नमक जो है कह रहा है कि प्रारंभिक घोल में यानी मूल घोल में ये कितना परसेंट था, तो नमक तो इतना ही था पहले वाला में, क्योंकि वाष्पित किया गया है किसको, पानी को, तो इतना नमक है जीरो दशमलव चार आठ।
ये निकालना है दस का कितना परसेंट है, तो दस नीचे देंगे और सौ परसेंट से गुना करेंगे, तो जीरो जीरो काट देते हैं और यहाँ पर दस से जब इसको गुना करेंगे तो कितना आएगा, चार दशमलव आठ परसेंट। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं। तीस श्रमिक एक पुल का निर्माण चालीस दिन में कर सकते हैं। यदि पचहत्तर श्रमिकों को यही काम पूरा करने के लिए सौंपा जाए तो कुल कितने दिन लगेंगे? तो टोटल वर्क हो जाएगा कितना, तीस गुना चालीस, तीस गुना चालीस, तीस श्रमिक चालीस दिन में कर रहा है तो टोटल वर्क निकालने के लिए दोनों को गुना कर देंगे। अब इस काम को करेगा कौन, पचहत्तर श्रमिक मिलके, तो पचहत्तर से डिवाइड करेंगे तो दिन का संख्या निकल जाएगा। तो पंद्रह दूना तीस, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, पाँच से आठ बार में आठ दूना कितना, सोलह। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। तो ये लास्ट सवाल था। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।